दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, चुनाव पश्चिम बंगाल में है और चुनाव के केंद्र में राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी नहीं, बल्कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। यह कमाल की परिस्थितियाँ हैं जिसमें वोटरों के जहन में धीरे धीरे यह बात धरती चली जाए कि राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को जिताना है या हराना है, इससे हटकर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जिताना है या हराना है, इस पर चर्चा पश्चिम बंगाल के चुनाव में शुरू हो जाए। यानी लोकतंत्र में वोट देने की परिस्थितियों के पीछे जो टेक्नोलॉजी है, जो एनालिसिस है, जो रिसर्च है और जो पूरा माइंड गेम है, वो धीरे-धीरे पश्चिम बंगाल के चुनाव के केंद्र में और किसी को नहीं बल्कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लाकर खड़ा कर चुका है। और इन परिस्थितियों को बल तब और ज्यादा मिला जब आज एक टेप लीक हुआ। यह टेप रणनीतिकार ममता बनर्जी के रणनीतिकार, टीएमसी के रणनीतिकार प्रशांत किशोर का था। प्रशांत किशोर चंद पत्रकारों से बातचीत करते हुए जिन बातों की दिशा में अपनी बातों को रखना चाहते थे, उसके केंद्र में ममता बनर्जी नहीं थी, बल्कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही थे। और नरेंद्र मोदी से जुड़ी हुई तमाम परिस्थितियों का जिक्र प्रशांत किशोर कर रहे थे। लेकिन यहां पर सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि पश्चिम बंगाल को लेकर आखिर नरेंद्र मोदी ने सब कुछ दांव पे क्यों लगा दिया? और दूसरा सवाल शुरू होता है, क्या वाकई अगर नरेंद्र मोदी किसी राज्य के चुनाव के केंद्र में आकर अगर खड़े हो गए हैं और जनता के सामने अब यह सवाल है कि वह नरेंद्र मोदी को चुनाव हराएँ या जिताएँ, तो क्या पश्चिम बंगाल का चुनाव किसी के लिए वाटरलू भी साबित हो सकता है? वही वाटरलू दो हजार छह, दो सौ छह बरस पहले यानी 1815 में वाटरलू के मैदान में ही नेपोलियन हारे थे। नेपोलियन जो पूरे यूरोप पर दो दशकों तक कब्जा किए रहे, लेकिन वाटरलू उनके लिए बड़ी छोटी लड़ाई थी, लेकिन वहीं पर उन्हें हार मिल गई। तो यह वाटरलू ममता बनर्जी के लिए वाटरलू साबित होगी पश्चिम बंगाल का चुनाव, या फिर नरेंद्र मोदी के लिए होगी? हम इसी सवाल से इस चौथे चरण के चुनाव के मद्देनजर बहुत सारे सवालों को खड़ा करते हैं, क्योंकि 44 सीटों पर वोटिंग के बाद अब 135 सीटों पर वोटिंग हो चली है। आने वाले वक्त में चार चरणों के चुनाव और बचे हुए हैं, इनमें एक सौ उनसठ सीटों पर वोटिंग होनी है। लेकिन ध्यान दीजिए और कुछ अतीत के पन्नों को टटोलिएगा अगर, तो नरेंद्र मोदी पहली बार नहीं है कि पश्चिम बंगाल के चुनाव के केंद्र में आकर खड़े हो गए और उसके जरिए बीजेपी को वोट मिल गई, उनके उम्मीदवार जीत गए। 2016 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी कहीं नहीं थी, ममता बनर्जी हर जगह थी और ममता बनर्जी को लगभग 46% वोट मिले थे 2016 में। और 2019 के चुनाव में इसमें सिर्फ 2% वोट कम हुए थे, लगभग 44.7%।
2019 के लोकसभा चुनाव में। लेकिन 2016 में बीजेपी को सिर्फ 9 फीसदी वोट मिले थे, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में जब केंद्र में नरेंद्र मोदी थे तो वोट मिले थे बीजेपी को 40.9 परसेंट, यानी लगभग 41 परसेंट। लगभग 30-31 फीसदी वोटों का इजाफा नरेंद्र मोदी के नाम पर लोकसभा चुनाव में। तो क्या इसीलिए बीजेपी ने एक पूरी रणनीति बनाई जिसमें चुनाव के मैदान में दूसरा कोई चेहरा कतई मायने ना रहे, क्योंकि बीजेपी को पता है कि दरअसल पश्चिम बंगाल में उसके पास कैडर नहीं है, नेता नहीं है, कोई चेहरा नहीं है। और तो और जो टीएमसी और सीपीएम या कांग्रेस से निकले हुए चंद लोग हैं वह साथ में आकर खड़े हो गए और जिले दर जिले या पंचायतों के लेवल पर भी बीजेपी ने अपने ऑर्गेनाइजेशन को मजबूत करना सीख लिया। सवाल यह है कि उसके आगे की परिस्थिति पहली बार ममता बनर्जी के रणनीतिकार, जो 2014 में नरेंद्र मोदी के रणनीतिकार थे, प्रशांत किशोर, 2014 के चुनाव में वह नरेंद्र मोदी के साथ खड़े थे, रणनीति बना रहे थे। फिर याद कीजिए 2015 में वह नीतीश कुमार और लालू यादव के रणनीतिकार थे, वहां पर भी जीत मिली थी। अब सवाल यह है कि इस लकीर पे जब चलना शुरू कीजिएगा तो क्या वाकई रणनीतिकार की रणनीति के आसरे वोटिंग पैटर्न चल पाता है या वोटिंग पैटर्न बदल जाता है? दरअसल जो टेप लीक हुआ है उस लीक टेप के भीतर में प्रशांत किशोर चंद पत्रकारों से जिन बातों का जिक्र कर रहे हैं वो चौंकाने वाले हैं। चौंकाने वाले इसलिए क्योंकि तीन बातों पर वो जोर दे रहे हैं। पहली बात ध्रुवीकरण, जिसका जिक्र हमने आपने बार-बार किया है।
NCR current news को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए दबाएँ बेल आइकॉन।